अस्सलाम वालेकुम। हर किसी स्टूडेंट को जो कश्मीर यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाहता है या फिर क्लस्टर यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाहता है या किसी और सेंट्रल यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाहता है, इवन जम्मू यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाहता है, उसके जहन में हर एक सवाल रहता है कि CUET हमने फॉर्म नहीं भरा था, क्या हमें एडमिशन जो है वो मिल सकता है या नहीं, और एडमिशन का प्रोसेस क्या है, डॉक्यूमेंट क्या चाहिए, और साथ ही साथ फीस जो है वो क्या होता है सेमेस्टर का, फर्स्ट सेमेस्टर का। इसमें सेमेस्टर जो है वो दो होते हैं, फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर। फिर आपको सेकंड ईयर में जाना पड़ेगा, उसके लिए आपको नया फीस जो है वो भरना पड़ेगा। लेकिन फर्स्ट ईयर में आपको एक ही फीस मतलब कि एक साल में भरना पड़ेगा। वो कितना है क्या नहीं है वो मैं आपको बता दूंगा। सबसे पहले जितने भी स्टूडेंट्स नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे, अगर आप नए हो तो प्लीज़ और प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना, क्योंकि हमें ट्वेंटी के जो है वो कंप्लीट करनी है इस यूट्यूब चैनल पे, आपका साथ चाहिए। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर सकते हो। सबसे पहले जो कश्मीर यूनिवर्सिटी जाना चाहते हैं, जो एफिलिएटेड है कश्मीर यूनिवर्सिटी से, जितने भी कॉलेजेस, चाहे आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट में पढ़ रहे हो, या चाहे आप अनंतनाग हो, पुलवामा, शोपियान, कुलगाम, बारामूला, किसी भी डिस्ट्रिक्ट में अगर आप हो तो हर किसी डिस्ट्रिक्ट में कश्मीर यूनिवर्सिटी का अपना अपना कॉलेज जो है वो एफिलिएटेड कॉलेज जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर से एफिलिएटेड है। Okay, second thing is that कि क्लस्टर यूनिवर्सिटी जो है उसके फोर टू फाइव कॉलेजेस है, अमर सिंह कॉलेज है एम ए रोड में, या फिर जो एस पी कॉलेज है, बाकी दो तीन कॉलेजेस है जो कि क्लस्टर यूनिवर्सिटी आते हैं। जम्मू यूनिवर्सिटी में जो भी जम्मू के डिस्ट्रिक्ट में कॉलेज पढ़ते हैं तो वहाँ पर जम्मू से एफिलिएटेड है वो जो कॉलेज। ठीक, अब यहाँ पर रहा सवाल कि क्लस्टर यूनिवर्सिटी या बाकी university without Jammu university and Kashmir university, बाकी जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ है, ठीक, जितने भी एफिलिएटेड यूनिवर्सिटीज़ है, तो वहाँ क्या होगा, वहाँ आपको एडमिशन जो मिलेगा वो आपको मिलेगा CUET based. Okay, cluster university में भी आपको CUET बेस्ड ही एडमिशन मिलेगा। ओके, सेकंड की सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो गांदरबल में है उसको भी आपको वहाँ पर आपने नोटिफिकेशन मैंने आपको दी थी कि वहाँ पर भी आपको CUET ज़रूरी था। और बारामूला में CUET ज़रूरी नहीं है, जो बारामूला कॉलेज है वहाँ पर CUET ज़रूरी नहीं है, वहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन जो है वो करनी होगी। अब रहा सवाल जो अनंतनाग में कॉलेज है या फिर कुलगाम में कॉलेज है या बारामूला में या फिर कोकरनाग में या बिजबिहारा में, बाकी जो कॉलेजेस हैं जो कश्मीर यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है, वहाँ पर CUET का एग्ज़ाम अगर आपने फॉर्म भरा है या नहीं भरा है तो तब भी आपको हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट वहाँ पर एडमिशन मिल सकता है। जम्मू यूनिवर्सिटी का भी सेम प्रोसीजर वही है जो प्रोसीजर कश्मीर यूनिवर्सिटी से है। इस, इसका मतलब यह है कि CUET अगर आपने दिया तो इसका मतलब ये है कि आपको एडमिशन मिलेगा, अगर नहीं दिया या फॉर्म ही नहीं भरा, रजिस्ट्रेशन ही नहीं की, तब भी आपको कश्मीर यूनिवर्सिटी और जम्मू यूनिवर्सिटी में एडमिशन हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। सेकंड थिंग इज़ that कि डॉक्यूमेंट क्या चाहिए। सबसे पहले आपको टीसी लानी होगी जो uh, जहाँ पढ़ती थी वहाँ पर आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट लानी है, और आपको मार्क्स का क्लास ट्वेल्थ का मार्क्स कार्ड जो है वो साथ रखना है ओरिजिनल, और उसके बाद वो वापस देंगे आपको कॉलेज वाले। और साथ ही साथ आपको फ़ीस जो होगा वो होगा अप्रॉक्सीमेटली एट के, एट थाउजेंड तक आपका फ़ीस रहेगा फर्स्ट ईयर से, यानी कि इसमें से आपको दो एक साल पढ़ना है, फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर। ठीक, लेकिन एक बात और मैं बता दूंगा, जो स्टूडेंट इस साल थर्ड सेमेस्टर में आता आना चाहता है, यानी कि थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन करना चाहता है, जो एनईपी स्टूडेंट है, उनको एक प्रोसीजर जो है वो किया गया है कि जब तक आपका फर्स्ट सेमेस्टर क्लियर ना हो, यानी कि उसमें तीन सब्जेक्ट्स क्लियर ना हो या सेकंड सेमेस्टर में तीन सब्जेक्ट्स क्लियर ना हो, तब तक आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। क्योंकि पुराने ज़माने में एडमिशन मिलता था, अगर आपको बैकलॉग भी था तो आप आगे चलते थे, लेकिन अब वो रूल ख़त्म हो गया। अब सिंपली क्या होगा, जब तक आपका बैकलॉग कंप्लीट नहीं होगा, एक दो सब्जेक्ट अगर रह गए, लेकिन अप्रॉक्सीमेटली आपको कम से कम तीन सब्जेक्ट्स पास करने हैं, तभी आपको नेक्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन मिल जाएगा। ओके, इन्फॉर्मेशन थी छोटी सी, इसको लाइक शेयर ज़रूर करना। बाई को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।